सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि कोई भी वीडियो मिस ना।
हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका Medical Dost और मेरे इस Medical Dost चैनल में आप सभी लोगों का एक बार से फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम डाय Dynalid_P tablet के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे। इस टैबलेट के फ़ायदे क्या होते हैं, किस तरह से इसको इस्तेमाल किया जाता है, इसकी प्राइस क्या हो सकती है और इसका कंपोजिशन क्या हो सकता है। दोस्तों, इन बातों को जानने के लिए आप इस वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें, वीडियो में शुरू से अंत तक ज़रूर बने रहें और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दें। आज का जो लाइक का टारगेट है 200, दोस्तों आप लोग आसानी से 200 लाइक करवा सकते हैं, जो कि हम हमें देखकर काफ़ी अच्छा लगता है। दोस्तों, डाइन Dynalid_P tablet कुछ इस तरह के कागज़ के कॉटन बॉक्स में आता है, जिसकी कंपोजिशन की बात करें तो दोस्तों इसमें आपको each film coated tablet contents देखने को मिलता है। पैरासीटामॉल इसमें 325 mg और निमेसुलाइड इसमें 100 mg देखने को मिलता है। दोस्तों, बात करें इसके फ़ायदे की तो दोस्तों ये एक बेहतरीन एंटीपायरेटिक, एनाल्जेसिक और एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग के कैटेगरी में ये डाइन Dynalid_P tablet आता है। दोस्तों, इसके अंदर की टैबलेट कुछ इस तरह से देखने को मिलती है। दोस्तों, इसके फ़ायदे की बात करें तो ये एक बेहतरीन ड्रग है जो कि फीवर की समस्या को दूर करने के लिए सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। अगर आपको वायरल फीवर की शिकायत हो, टाइफाइड फीवर की शिकायत हो या फिर किसी अन्य कारणों से आपको फीवर आ रहा हो तो उन कंडीशन में आप Dynalid_P tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये फीवर के साथ साथ अगर आपके बॉडी में कहीं भी दर्द होता हो, जैसे कि हाथ पैरों में दर्द होता हो, सर में दर्द होता हो, कान में दर्द होता हो, मसूड़ों में दर्द होता हो, नाक में दर्द होता हो, यानी कि बॉडी के किसी भी पार्ट में दर्द होता हो, तो उन तरह के दर्द से छुटकारा पाने के लिए भी आप इस Dynalid_P tablet का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, ये 10 टैबलेट के एक स्ट्रिप में आता है, जिसकी प्राइस की बात करें तो 40 से 50 रुपये आपको ये 10 गोली इजीली हर किसी मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, ये बुखार और दर्द के साथ साथ अगर आपके बॉडी में कहीं स्वेलिंग की शिकायत है, जैसे कि हाथ पैरों में मोच आने की वजह से स्वेलिंग आ गई है या फिर बॉडी के अन्य पार्ट में कहीं स्वेलिंग आ गई है, यानी कि सूजन आ गया है, तो उस सूजन को भी ख़त्म करने के लिए इस Dynalid_P tablet का इस्तेमाल किया जाता है।
दोस्तों, ये काफ़ी इफ़ेक्टिव टैबलेट है। आप इसे बिना doctor के पर्चे से भी आ, आ, बिना doctor के पर्चे के बगैर भी आप इसे परचेस करके अपनी तमाम तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। दोस्तों, इस टैबलेट को आप अपने घरों में इमरजेंसी ड्रग के रूप में भी रख सकते हैं, क्योंकि दोस्तों कभी भी किसी के घर में रात के समय या कभी भी किसी को फीवर या दर्द की शिकायत हो सकती है, तो उन कंडीशन में अगर आपके पास ये मेडिसिन रहता है तो आप देकर खिलाकर इन तरह की समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। अगर समस्या ठीक ना हो तो आप अपने नज़दीकी doctor से भी कंसल्ट कर सकते हैं। दोस्तों, डोज की बात करें तो ये खास तौर से एडल्ट के लिए आता है, जबकि इसके बच्चों के लिए इसके सिरप भी मार्केट में उपलब्ध हैं। एडल्ट में जो इसका डोज है, एक एक गोली सुबह शाम खाना खाने के बाद इसे इस्तेमाल किया जाता है। बच्चों में देना चाहते हैं तो जो चार साल से ऊपर के बच्चे हैं उन्हें आधी गोली सुबह शाम दे सकते हैं। side effect की बात करें तो दोस्तों इसका कुछ खास side effect नहीं है, लेकिन दोस्तों इसमें पैरासीटामोल और निमेसुलाइड दो तरह के साल्ट डाले गए हैं। अगर आप इन टैबलेट का, इन तरह के साल्ट का लंबे समय तक इस्तेमाल करते हैं या फिर बिना वजह का इस्तेमाल करते हैं तो ये आपके बॉडी पे side effect दे सकता है, जैसे कि लीवर को डैमेज कर सकता है, किडनी को ख़राब कर सकता है, बॉडी में स्वेलिंग, ईचिंग की समस्या होना, रेसेस पड़ जाना। तो दोस्तों इस तरह के कॉमन side effect होते हैं जो कि सभी को नहीं होता। तो ये था दोस्तों Dynalid_P_Tablet के बारे में सब कुछ। वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। आपके मन में कोई प्रश्न या सुझाव हो तो हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।